फ्रेंड स्वागत है आप सभी का दा तिंकर स्टेडी में दोस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे एलपी एंट टेक्निशन सीपर डीजल मेकैने की क्लास 9 के बारे में जी हां दोस्तों जैसे क्लास 8 में हम लोग क्लच के पूरे टॉपिक को कवर कर लिया ह यहां पर हमने कई परकारी क्लच बढ़ी थी तो दोस्तों क्लास 9 में आज हम लोग क्लच के इंपोर्टेंट कोशन करने वाले हैं जो आपके रेलवे एक्जाम के पॉंट आ व यू से काफी इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो चलिए दोस्तों बिने किसी देरी के पहला कूशन देखते हैं आपका क्ली टॉपिक से ठीक है पहला कूशन आपका कि ड्राइव- finerन मेंबर को किस अन्हें नाम से जाना जाता है तो दोस्तों ड्राइव투 क्लेच में डिवाइस है जिसका प्रियोग ट्रांसमिशन सिस्टम में इंजन को ट्रांसमिशन सिस्टम से क्या करने में होता है तो दोस्तों क्लेच कैसा डिवाइस है जिसका प्रियोग ट्रांसमिशन सिस्टम में इंजन को ट्रांसमिशन सिस्टम से क्या करने में होता है मैंने spring pressure plate releasing lever या यह सबी तो दोस्तों clutch cover मैंने जो आपको बताया था पूरी assembly उसमें आपकी spring भी होती है pressure plate भी होती है और releasing lever भी होता है तो इसका answer क्या हो जाएगा आपका D यह सबी होती है ठीक है next question देखिए multi plate clutch किसके खांचों में सरकती है तो आपके दोस्तों option है crank soft pressure plate fly wheel या bearing तो दोस्तों जो multi plate clutch होती है आपकी वो crank soft के खांचों पर सरकती है यानि इसका answer क्या हो जाएगा दोस्तों माफ कीज़ेगा दोस्तों यहाँ पर answer हो जाएगा आपका fly wheel ठीक है crank soft पर नहीं multi plate clutch fly wheel के खांचों पर खरकती है तो इसका आपका answer हो जाएगा c fly wheel ठीक है दोस्तों next question देखिए और answer का नहीं कोशिश कीजेगा single plate clutch में normal force axial force से कितना होता है तो दोस्तों मैंने आपको बताया था single plate clutch में आपका जो normal force होता है वो axial force के कितने होता है बराबर होता है जबकि cone clutch में क्या होता है normal force, axial force से जादा होता है ठीक है दोस्तों अगला question देखिए, कोण clutch का मान कितना होने पर clutch jam होने की संबावना रहती है, मैंने आपको बताया था कि 20 degree से कम होने पर कोण clutch का मान अगर 20 degree से कम है तो clutch के jam होने की संबावना रहती है, ठीक है next question देखिए, hydraulic clutch में क्या होता है तो दूस्तो हाइड्रोलिक क्लेक्च में क्या होता है पिस्टन होता है बिल्कुल सही एक्युमिलेटर भी होता है कंट्रोल वाल भी होता है तो इसका अंसर लग जाएगा आपका क्लेक्च काहरी क्या है तो दूस्तों क्लेक्च काहरी क्या है इंजन का गयर्वॉक्स का सम्वन तोडना जोड़ना या इमचिंजन से संबन तोडना गयर अंद् districts क Nature report to इसको क्या बोलते हैं जोडने को आपको मैंने बताया था इंगेज बोलते हैं तोडने को डिसिंगेज बोलते हैं तो इंजन से केरवाक्स का संबन तोडना वा जोडना क्लेच का वर्क है ठीक है दोस्तों नए सोचन दिखिए मल्टी प्लेट क्लेच में क्या होता है तो दोस्तों मल्टी प्लेट क्लेच में आपके क्या होता है आपको बताना है क्लेच प्लेटों की संक्या अधिक होती है क्लेच प्लेट का व्यास अधिक होता है प्रेशर प्लेट किसी भी आकार की प्रियोग की जा सकती है ज्यादा टे यो किसका रेती होता है option देखिए gear बदलने में गाड़ी की speed को धीमा करने में break लगाते वक्त तो दोस्तो तीनों options आई है यानि gear बदलने में भी होता है गाड़ी की speed को धीमा करने में भी होता है break लगाते वक्त भी clutch का फिर फृप यूश के जाते हैं या ने इस का या लग जाएगा डी ये सभी इसका अंसर लग जाएगा ठीकर दोश्थो? नास्स कोशनद देखी हो और आंसर करने कोशिश कीजिए आप भी फिलूट कुबलिंग का दूसरा नाम है तो दूसतो फिलूट कपलिंग का आप यह नोट रख लेना क्योंगी क्प्लिंग को फ्लूट क्लेश भी बोलते हैं ठीक है दोस्तों अगला कुछ देखिए विद्धुचुम्ब की कि पर क्या बना रहता है दोस्तों यहां पर लचके नहीं है यहां पर क्लेश कर लिजेगा आप लोग ठीक है विद्धुचु है आपका clutch plate कि धातु की बनी होती है दोस्तों जो clutch plate होती है वो आपकी मैंने आपको बताया तो raw materials काफी important है आपकी exam point of view से यह बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए जो clutch plate होती है वो आपकी steel की पत्तियों की बनी रहती है यानि C answer इसका बिलकुल सही हो जाए यानि यह सभी यानि clutch plate के दोनों तरफ आपके चमड़े की कौर की और fabric aspect की क्या होती है lining बनी रहती है जिससे की क्या होता है friction उत्पन होता है पैदा होता है ठीक है दोस्तों next question देखिए next question है आपका निर्वात clutch में किसका reject किया जाता है दोस्तों निर्वात clutch में आपका किसका प्रियों किया जाता है option दीखिए engine की गटी का engine manifold के निर्वात का 와new की winding का यह Librication का तो दोस्तों क्या adquirिक किया जाता है इस question का आपका answer हो जायगा दोस्तों C इसका answer हो जाेगा B engine manifold के निर्वाद के निवाद को अला कुशन देखिए ऑटोली के निर्योग होता इस परकार की श्पृरेंग का पिरियोग होता है यह कुछ रहए मिल नहीं है अपर आपके ऑप्शिकन है सर्पिल का डिस्क-リक स्प्रिंग का स्थ बंद- का आपका यूज होता है यानि ए अंसर इसका विलकूल करेक्ट हो जाएगा यानि ओटोमेली क्लच में सरपिल बरकार की स्प्रिंगों का यूज किया जाता है ठीक है दोस्तों अलग कोशन अधिवा कोशन देखिये क्लच सब्सक्रावांक करें देखिये खिंब है ज след कोशन की क्लच अधियों बैद रपकार का इनसर ओखरी कोशिश केजिए के दो बद्लच वाली गाडियों में कौन सा clutch फिरियों किया जाता है तो, जो आपकी two wheeler गाड़ी होती हैं, उसमें कौन सा clutch यूज किया जाता है आपके option है, multi-plate clutch, electromagnetic clutch, vacuum clutch या single plate clutch, तो, दोस्तों, जो आपकी दो पईयें वाली गाड़ी रहती है, उसमें आपका multiple plate clutch कि जाती जिसमें कई सारी कंच अ sounds की जाते हैं ज्यादा संक्या में में using किय जाती है जो आपकी दो फ़ए मैं लेट को यूस कीं यह जाता हूँ जसे करने में कर दोस्तों डाइफ स्ब्स्टाइब करने में या उप रोख सभी में दोस्तों ढाइब घूस is train का आपका यूज होता है कि अग्रक्ति है करेग्त हो यह जाए में ठीक है और चर्यक्त करेक्ट थेगे फिर स्वरार्ट भेटंट है तो दोस्तों सी है अभी है यह दिस्वर वे अब पता चाइब मैं आपको बार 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 ब बतलने के जुरूत नहीं सब तो इसमें आपको कौन सा है अभी केंदरी क्लेच या सेंट्री फ्यूगल क्लेच बोलते हैं जिसको ठीक है दोस्तों अगला कुछन देखिए निम में से कौन घरसन या फ्रिक्शन क्लेच नहीं है कौन सा दोस्तों घरसन या friction clutch नहीं है तो मैंने आपको बताया था जो कि तरल दरब में कारिक करता है उसमें विल्कुल घरसन नहीं होता है तो यहां घरसन या friction clutch कौन सी नहीं है hydraulic clutch आपकी जो है वो घरसन या friction clutch नहीं है यानि B answer इसका विल्कुल correct हो जाए आपको बताया था किस clutch में आपको गाड़ी खड़ी करते समय या ब्रेक लगाते समय गैर न्यूटल करते समय इसकी चीज की आवसकता नहीं बढ़ती किस परकार की clutch में आपको यहां मेंली बताना है आपकी option है single plate clutch, hydraulic clutch, multi plate clutch या कौन clutch तो दोस्तों इस question का आपका जो answer हो जाएगा वो आपका answer है hydraulic clutch मैंना hydraulic clutch अगर किसी गाड़ी में होगी तो उसे खड़ी करते समय या ब्रेक लगाते समय गैर न्यूटल करने की आवसकता नहीं पड़ती है ठीक है दोस्तों अगला question देखिए double D clutch में clutch pedal को कितनी बार दवाना आवसक होता है दोस्तों जो double D clutch होती है उसमें clutch pedal को दो बार दवाना आवसक होता है ये आप लोग दिमाग में feed कर लीजिएगा ठीक है इस cancer हो जाएगा भी दो बार ठीक है friends next question देखिए निम्ड में से किसका प्रियो synchrom mess gear में किया जाता है तो दोस्तों किसका video किया जाता है आपके option है code clutch, dog clutch, अभी किंदरी clutch या disc clutch दोस्तों आपका जो dog clutch होता है उसका video synchrom mess gear में किया जाता है यानि B answer इसका बिल्कुल सही हो जाएगा यानि dog clutch इसका answer बिल्कुल correct होगा next question देखिए इसका B लिल्कुल करेक्ट हो जाएगा जब पेडल आप दमाते हैं तो तो उसका यूप प्रेसर पिरेट होती है और फ्लाइवील की निय演त cape क्या गाती है लगा हो दो तो नहीं फिलेखले के लिद्यार अधिक हो ağust वろ evolution अगर्फ फैनली होता है जो फूरी pressure plate लगा होता है यानि D answer इसका विल्कुल correct हो जाएगा ठीक है दोस्तों next question देखिए torque converter के parts हैं कौन-कौन से हैं impeller हाँ हैगा turbine भी है और दोस्तों impeller भी है turbine भी है stator भी है आपका torque converter के part यानि इस concern हो जाएगा D all of these यह सभी ठीक है ठीक है ठीक है दोस्तों अगला question देखिए clutch काम करता है तो दोस्तों clutch किस राकार से काम करता है आपकी option है घर上 की साहटा से अगला question है महारी question topic का last question है इसके लोग मिलेंगे class अपनी 9-10 में दोस्तों जिसमें हम लोग cover करने वाले एक नया topic जो कि आपके railway exam के लिए काफी important होने वाला है तो दोस्तों इस वीडियो को अगर अच्छा लग रहा है तो जादा से जादा share कर दिये ताकि हमें भी इस तरह की motivation मिलती है आप लोग के लिए हम अच्छे से अच्छा वीडियो अच्छा अच्छा content जल्दी से जल्दी रोवाइट कर सेगें इसलिए जादा से जादा इस वीडियो को शेयर कर जिए चलिए अब हम लोग देखते हैं अपने last question को देंपर spring का कार है तो दोस्तों मैंने आपको यह point बढ़ाया था तो देंपर spring होती है डाइपरेम spring होती है उसका कार क्या है आपकी option है कम बन को कम करना जर्की start में टौर्क अधिक करना यह सबी तो दोस्तों इस question का आपका answer है जो vibration उत्पन होते है उसको कम करने का कार आपक ठीक है दोस्तों आज की वीडियो में दोस्तों सिर्व इतना ही है यहाँ पर हमारी class 9 class यहाँ पर आपके तीन topic cover हो चुके है बिल्कुल ठीक है अब लिए अब हम लोग मिलने बाले है अपनी next class 10 में जिसमें हम लोग नया topic पढ़ने बाले है आपके railway exam के लिए आज की वीड आपके लिए अप्डेट ही मिलते नहीं तब तक के लिए थैंक्यू दोस्तों जैहिन